हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक तुमारी चानल और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दू मैं हूँ स्रिस्टी दोस्तो आज हम लोग दही जमाने का सही दरीका देखने जा रहे हैं और इसके लिए मैंने दूद को बॉयल कर लिया है यह दोस्तो मैं आधा लीटर दूद की दही जमाने की आपको विपी बता रही हूँ दूद को बॉयल करने के बाद इसको ठंडा होने के लिए मैंने रख दिया था अप्रोक्सिमेट्री टेन टू फिफ्टीन मिनेट्स पाद आपका दूद इत्ता ठंडा हो चुका है कि आप उसे आसानी से अपने हाथों से सह सकते हैं दूद्टो आधा किलो दूद की दही जमाने के लिए आपको एक टेबल स्पून दही इसमें डालनी पड़ेगी थोड़ी और दही में इसमें डाल रही हूँ और अब इसका सबसे इंपोर्टेंट स्टेप जो की है इसको फेंटना रोज तो दही रोज मर्रा की चीज है और बहुत से लोग इसे जमाना नहीं जानते हैं इसलिए उनको हमीशा मार्केट से दही ले आके यूज करना पड़ता है इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया आप सभी के लिए उन लोगों के लिए जिनको दही जमाना नहीं आगता है बट इस तरीके से दही को जमा के देखें और फिर देखेंगे क्या उनकी दही इतनी ही बिलकुल मार्केट जैसी जमेगी बहुत ही पॉफिक दही जमेगी दोस्तो ये आपने देखेंगे की दूट को मैंने फेट लिया है और ये अब बिलकुल रेडी है और आप इसको अप्रॉक्सिमेटली पांच घंटे के लिए इसको आप रख दे इसको हिलाए ना याद रखें कि इसको ढखके रख दे और उसे हिलाए ना इसको आपको रूम ना लुक्रेशर पेढ़ा है और पर 5 मively आप देखेंगे की आपकी दही फस्तस जम चुकी होगी दोस्तो हमारे 5 मत बीच चुके हैं और अब देखके देखी क्या हमारी दही जम चुकी है तो आप देख सकते हैं हमारी दही बिलकुल जम चुकी है और यह बहुत ही solid जमी है जैसे कि रिक्वाइट होती है यह बिलकुल perfect दही जमी है तो अब इस पांच घंटे होने के बाद जब आपकी दही पूरी दही से जम चुकी हो तो आप इसे उठा के फ्रिज में रख दें और यह प्रोसेश जो मैंने बताया है यह गर्मियों में दही जमाने के लिए बताया है विंटर्स में दही जमाने का different method होता है उसके लिए दूसरा तरीका होता है उसमें हमें ज़्यादा साफधानी रखनी होती है इसलिए इस तरीके से आप दही को जमाएं और बिलकुल perfect दही पाएं गर्मियों की सीजन में जब आप फ्रिट से निकाले और महमान गयाने पर उनके सामने सर्फ करें या फिर जबी आपको खाना खाना हो आप तुरंत इसे फ्रिट से निकाल के खाएं इससे आपको बहुत ही solid दही मिलेगी बिलकुल perfect दही मिलेगी और ये health के लिए भी बहुती ज़्यादा फाइदे मन होती है तो फिर इस तरीके से दही को जमा के देखें और दही के मजेने